पॉलिसी बाजार पर एक करोड़ रुपए का टर्म लाइफ इंश्योरेंस केवल चार सौ पचास रुपए महीने से शुरू। वाह!
ये जो पूरी बात है उत्तराखंड के जोशीमठ में, अब ये एक बड़ा मुद्दा भी बनती जा रही है। 571 घरों में दरार है, कई सारे परिवार इससे प्रभावित हैं, जिसमें उनतीस परिवारों को प्रशासन ने दूसरी जगह शिफ्ट भी कर दिया, यानी कि हालात उनके घरों के इतने बुरे हो गए थे कि उनको दूसरी जगह शिफ्ट भी कर दिया गया। अब आईआईटी रुड़की, वाडिया इंस्टीट्यूट और आपदा प्रबंधन की टीम जो है उत्तराखंड के जोशीमठ में पहुंचकर पूरा अध्ययन कर रही हैं, मुआयना कर रही हैं ये समझने के लिए कि ऐसा क्यों हो रहा है, क्योंकि वहां पर जनता ने आक्रोश में सड़कों पर खड़े होकर चक्का जाम भी कर दिया है। किस तरीके की परेशानियां इलाके के लोग महसूस कर रहे हैं, यहां पर भूस्खलन एक बड़ा आम समस्या है, हजारों लोग उससे प्रभावित होते हैं, उनके घर उजड़ते रहते हैं, लेकिन आसपास विकास के जो काम हो रहे हैं जिसमें निर्माण के दौरान सुरंग खोदी जा रही है, ऐसी जगहों पे बाईपास सड़क के बनने से जो सड़कें धंस रही हैं उसको लेकर अब एक बड़ी चिंता लोगों की सामने आ रही है। तो आ, क्या आ, क्यों जो जिस तरह के जो खतरा है, कुछ साइंटिस्ट जो हैं वो क्या बता रहे हैं, एक्सपर्ट्स क्या कह रहे हैं कि क्यों इस तरीके से ये परेशानियां सामने आ रही हैं। सत्तर के दशक में एक रिपोर्ट जमीन इसकी, ये ऐसा नहीं है कि आज की समस्या है, पहले भी इस तरह की दरारें देखी गई थी, पर पहले आबादी इतनी ज्यादा नहीं थी, कंस्ट्रक्शन इतना नहीं था कि इतने बड़े पैमाने पर इसको नोट किया जाए। तो सत्तर के दशक में एक रिपोर्ट सामने आई थी जिसमें भूवैज्ञानिकों ने एक सर्वेक्षण करा था, सर्वे किया था और राज्य सरकार को रिपोर्ट भेजी थी। तब ये उत्तर प्रदेश का हिस्सा हुआ करता था। रिपोर्ट के मुताबिक पहाड़ की अस्थिरता शहर का असुरक्षित, शहर को असुरक्षित बना सकती है। अस्थिरता का कारण पहाड़ के निचले हिस्से में जो अलकनंदा से लगातार घर्षण होता है उसको बताया गया था। इसी पर जोशीमठ शहर जो है वो स्थित है और अगर घर्षण होता रहा तो पहाड़ अस्थिर हो जाएगा और शहर में जो जो स्थिरता है, जो जमीन है, जिस तरह की जो बात हो रही है वो खतरा बढ़ जाएगा। क्यों धंस रही है जमीन, इसके ऊपर और भी जो एनवायरमेंटलिस्ट हैं उन्होंने अपने कारण बताए। उनको लगता है कि विकास परियोजनाओं को लेकर लगातार लोग प्रदर्शन कर रहे हैं। 2014 से लाता तपोवन हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट के खिलाफ प्रदर्शन चल रहा है। धौली गंगा नदी पर बने थर्मल पावर प्रोजेक्ट के खिलाफ प्रदर्शन चल रहा है। कई जानकारों के मुताबिक भूमिगत टनल की वजह से जमीन जो है वो कई जगह धंस रही है। कच्चे अस्थिर पहाड़ हैं, उसमें टनल बन रहे हैं, उसकी वजह से ये धंस रहा है। अब टनल पहाड़ों के नीचे बनाई जाती है जिसके कारण जमीन जो है वो धंसती चली जाती है। 2015 में भी इसी तरीके से कई मकानों में शिकायत आई थी कि यहां पर इस तरह की कोई घटना हो सकती है। जून 2022 में भी एक चेतावनी दी गई थी और विकास कार्यों को तुरंत रोकने के लिए कहा गया था। रिपोर्ट में हेलोंग और मारवाड़ी के बीच में 20 किलोमीटर का जो खंड है इसका जिक्र किया गया था। चौड़ा करने का काम तब चल रहा था, अत्याधुनिक तरीके से ढलान का काम जो पूरा हो जाए और रेनी में बार और बुनियादी ढांचे को लेकर भी इस तरह की जो परियोजनाएं हैं उनको इसका जिम्मेदार माना जा रहा है। इस पर मुख्यमंत्री ने भी अपनी बात कही है, जो लोग हैं वहां के वो अपनी चिंताएं जता रहे हैं, क्या कह रहे हैं आपको सुनवाते हैं।
लगातार जोशीमठ का जो सर्वेक्षण का कार्य है वो पिछले दिनों चला है और जो भी सर्वेक्षण की रिपोर्ट आई है उसके आधार पर हम आगे काम कर रहे हैं। अभी हमने इसके लिए एक समीक्षा बैठक भी कर ली है। आपदा प्रबंधन विभाग को पूरी तरह से अलर्ट कर दिया है। जो भी जरूरी काम होगा जोशीमठ शहर को बचाने के लिए किया जाएगा, उसके ट्रीटमेंट के लिए किया जाएगा, लोगों के लिए किया जाएगा। आपदा प्रबंधन विभाग को, मुख्य सचिव को आज ही हमने कहा है कि तत्काल वहां का टीम जो है सर्वे का काम करे, सर्वेक्षण करे, दौरा करे और जो भी जरूरत होती है वो करे और तत्पश्चात मैं भी वहां जाऊंगा।
ये मुख्यमंत्री की बात आपने सुनी, कह रहे हैं कि हम इस पर बात कर रहे हैं, लेकिन स्थानीय लोग अपनी समस्या खुद बता रहे हैं। सुरभि वहां पे रहने वाली एक स्थानीय लोग हैं, सुरभि शाह, उनकी सुनते हैं कि किस तरह की परेशानियां वहां के लोग झेल रहे हैं।
बीते कुछ समय से यहाँ पे भूस्खलन, भूधसाव की स्थिति बनी पड़ी है। लोग अपने आम जनमानस अपने घर से बाहर रहने, फाइव डिग्री सेल्सियस पे रहने पे मजबूर है। बाहर पे आग जला के हम लोग अपना गुजारा कर रहे हैं। हमारे रहने खाने पीने की कोई भी व्यवस्था नहीं हो रही है यहाँ पे। शासन प्रशासन को कई बार प्रस्ताव, ज्ञापन बहुत कुछ दिया गया, पर कोई भी हरकत में नहीं आ रही है, जिस कारण हमें आंदोलन का सहारा लेना पड़ रहा है। और जुलूस भी हमें, हम लोगों के द्वारा किए गए और आज तो चक्का जाम भी किया गया, तब जाके प्रशासन थोड़ी हरकत में आई है। लेकिन देखिए, बात ऐसी है कि इसका जिम्मेदार कौन है? इसका पूर्ण रूप से जिम्मेदार एनटीपीसी है। एनटीपीसी जो कंपनी अपनी सुरंग खोद रही है जोशीमठ के अंदर से, अपनी जो उनकी टीवीएम मशीन फंसी हुई है उसे निकालने के लिए वो लोग ज़मीन पे अंदर खोद रहे हैं, ब्लास्टिंग्स कर रहे हैं, बाईपास बन रहा है, वहाँ पे भी इलीगल ब्लास्टिंग एवं साइलेंट ब्लास्टिंग्स हो रही है, जिस कारण वाइब्रेशन हो रहा है जोशीमठ में और वो हिल रहा है। ऐसा कैसा विकास है ये? हम लोगों की बर्बादी के कॉस्ट पे ऐसा विकास तो हमें कभी भी नहीं चाहिए था।
तो लोग ये सवाल पूछ रहे हैं कि उनकी बर्बादी पर जो विकास हो रहा है, क्या सरकार को उन्होंने इसीलिए चुना था? ये बड़ा मुद्दा है, लोगों से जुड़ा हुआ मुद्दा है, इसको उठाते रहेंगे, कोशिश करेंगे इसका जल्द से जल्द हल भी निकले। और ये इस बात को फिर से दोहराता है कि कैसे जो डेवलपमेंट है उसे सस्टेनेबल बनाने की आवश्यकता है।